मुजफ्फरपुर के जिला मैजिस्ट्रेट अलीपुर बम कांड जो हुआ था, उसके जो किंग्स फोर्ड थे वो बच गए थे, परंतु उन्होंने अब बहुत सख्ती से काम लेना शुरू कर दिया था। वो चाहते थे कि कुछ भी ऐसा हो जिससे इनका क्रांतिकारियों का जो गुरु है, नेतृत्व दे रहा है, अरविंदु घोष पर कोई गंभीर आरोप लगा के उसको मृत्युदंड दिया जा सके। सब तरह का उनका प्रयास चल रहा था। कैलकाटा के बाहर मानिक तल्ले बाग के नीचे एक कमरा अरविंदु घोष का वो था, बाग भी अरविंदु घोष का था, उसमें कुछ क्रांतिकारी मिलते। अनुशालन अनुशीलन समिति जो अरविंदु घोष ने बनाई थी, जिसके अंतर्गत वो पहले वाले दो नौजवान खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद्र चाकी गए थे और शहीद हो गए थे। उसी कड़ी में कुछ और करने के चक्कर में, योजना में बहुत सारे क्रांतिकारी वहां आते जाते, शस्त्र एकत्रित करते और उनका अभ्यास चलाने का अभ्यास करते। कुछ सरकार के पल्ले पड़ नहीं रहा था, लेकिन एक सीआईडी का व्यक्ति नजदीक कहीं कमरा लेके और नजर रखने लगा कि ये क्या हो रहा है, यहां आना जाना कुछ ज्यादा रहता है। और आखिर एक दिन ऐसा आया जब इससे पहले कि कुछ ये कर पाते, एक इन्हीं लोगों में से, इन्हीं क्रांतिकारियों में से वहां जाने वाला नरेंद्र गोस्वामी पकड़ लिया जाता है। पकड़ने के दो दिन तक वो समाचार भी कहीं नहीं आने देते, लेकिन उसके बाद हो सकता है छल से, बल से, कपट से, स्वार्थ से पिटाई की मार सहन नहीं कर सका हो, लेकिन उसके कहने पर बहुत सारे लोगों के पते बता दिए गए और 40 लोग पकड़ लिए गए। उसमें अरविंदु घोष, उनके भाई डॉक्टर वीरेंद्र घोष, डॉक्टर वीरेंद्र घोष के नेतृत्व में ही वो सिखलाई शस्त्र को इकट्ठा करना का और अभ्यास करने का काम चल रहा था। अरविंदु घोष वहां पर बीच बीच में कभी कभी आते थे, उनको और भी पूरे बंगाल का काम देखना था, क्रांतिकारियों को एक साथ लाना था, जोड़ना था, संगठित करना था।
नरेंद्र गोस्वामी की मुखबिरी से 40 लोग, अरविंदु घोष भी, वीरेंद्र घोष भी, कन्हैयालाल दत्त भी, सत्येंद्र बसु भी और उपेंद्र उल्लास, ऐसे अनेक लोग पकड़ लिए गए, जेल में डाल दिए गए। लेकिन उसी नरेंद्र गोस्वामी को सबके साथ नहीं रखा गया, वो जेल अधीक्षक के आवास पर अलग रखा गया ताकि कुछ गड़बड़ ना हो जाए। ये लोग अंदर जाने के बाद अरविंदु घोष ने एक विषय रखा सबके सामने कि जिसके कारण से ये सारा हुआ है उसको दंड तो मिलना चाहिए, और इस काम के लिए कन्हैयालाल दत्त और सत्येंद्र बसु को चुना गया। दोनों को यह असाइनमेंट साइन हो गई, बता दिया गया कि ये आपको ही करना है। अब कैसे करना है? कुछ दिन बीत गए, निकल गए कुछ दिन, ये निराश परेशान होने लगे कि कैसे अवसर मिले। फिर कन्हैयालाल दत्त, दत्त ने क्या किया, कुछ देर कम खाना शुरू किया, अपने व्यवहार से कुछ निराशा, और ऐसे ही सत्येंद्र बसु दोनों ही मिल करके इस तरह से पोज करने लगे, प्रिटेंड करने लगे कि बड़े निराश हैं, हताश हैं, उदास हैं और कमज़ोर हैं, कुछ खा भी नहीं रहे, ये तो बस बाहर निकलने की जुगाड़ सोच रहे हैं। ऐसी कुछ चर्चाएँ प्लान्ड वे से करवाई गई। ये बात ब्रिटिशर्स के पास भी पहुंचनी ही थी। जेल, जेल अधीक्षक महोदय के पास जब ये बात पहुंची तो बात चली रही थी और इतने में Kanahi Lal Kanahi Lal Dutt ने हॉस्पिटल जाने की इच्छा व्यक्त की, भाई मेरे से तो कुछ खाया भी नहीं जा रहा, मेरा इलाज कराओ। उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया। दो दिन के बाद ही सत्येंद्र बसु पेट दर्द का, बहुत बड़ी पेट दर्द का बहाना करके वो भी हॉस्पिटल में पहुंच गए। दोनों हॉस्पिटल में हैं और हॉस्पिटल जाकर के दो चार पांच दिन भी उनका वैसा ही हताशा, निराशा, उदासी, रोष और आपस की चर्चा में, यार ये क्या कर रहे हैं हमारे लोग, इनको ये नहीं करना चाहिए, ऐसे ही नौजवानों को मरवा रहे हैं, ये अरविंदु घोष भी कहाँ से आ गया है, इस प्रकार की चर्चाएं, ताकि वो ब्रिटिशर्स के जो अंगरक्षक वहां पर इन, उनकी निगरानी कर रहे हैं उनके कानों तक बात जाए और उनका मैसेज वहां तक जाए। और दो चार पांच सात दिन में ही इन्होंने मैसेज भिजवा दिया। आए जेल अधीक्षक महोदय आए, क्या बात है भाई, आपका इलाज ठीक हो रहा है ना? उन्होंने कहा क्या ठीक होना है जी, हम यहाँ से जाना चाहते हैं।
और ऐसा है जैसे वो नरेंद्र गोस्वामी मुखबिर बना है, हम भी सरकारी गवाह बन जाएँगे और आप हमें मुक्त करिए। उन्होंने कहा कि अभी सरकारी गवाह तो बनाने के लिए आपको मुक्त को तो नहीं किया जा सकता, पर आपकी एक परीक्षा ले लेते हैं। नरेंद्र गोस्वामी के साथ आपको मिलाना ज़रूरी है, क्योंकि नरेंद्र गोस्वामी उनके पास एक तुरप का पत्ता था अरविंदु घोष को मृत्युदंड सुनाने के लिए। वो ही नज़दीक से नज़दीक की विटनेस थी जो उस सेंटर में आता जाता था, सबका जानता था, सबके अरेस्ट भी उसी के कारण से हुई थी। नरेंद्र गोस्वामी को बचाने के चक्कर में उन्होंने कहा कि अरे वाह, ये तो डबल विटनेस हो जाएगी हमारी, ये दो लोग भी, लेकिन इनकी स्टेटमेंट तो एक होनी चाहिए ना। फिर तय क्या हुआ? ये तय हुआ कि तीनों एक बार एक स्थान पर, हम तो हॉस्पिटल में हैं, यहीं ले आइए उनको। नरेंद्र गोस्वामी को जेल अधीक्षक के आवास से <clears throat> निकालकर हॉस्पिटल की ओर ले जाया गया। जहाँ ये थे जिस वार्ड में, वहाँ से इनको उठाया गया। ऊपर एक कमरे में तीनों को बिठा के बंद कर दिया गया। मिस्टर हिग्निस, अंग्रेज़ ऑफिसर, उसने कहा कि हम बाहर खड़े हैं, हम नीचे खड़े हैं और आप बात कर लीजिए ताकि आपकी स्टेटमेंट एक हो जाए, और फिर आप दोनों को भी हम नरेंद्र गोस्वामी के साथ ही मैं अपने पास रखूँगा, नहीं तो बाकी लोग मार देंगे भाई, गड़बड़ करेंगे। तैयार हो गए तीनों और तीनों एक कमरे के अंदर चले गए। चर्चा तो क्या शुरू होनी थी, स्टेटमेंट तो क्या उन्होंने शेयर करनी थी। देखते ही देखते कन्हैयालाल दत्त ने उस पर गोली दाग दी, उसके सिर को नहीं लगी, उसके बाजू को लग करके गोली पार हो गई। दूसरी गोली मारी, वो हिल गया तो वो भी इस प्रकार का हुआ कि उसके पाँव को लगी। अब गोली कम होती जा रही है, वो चिल्लाया, चीखा, बचाओ बचाओ बचाओ। इतनी देर में अंगरक्षक भी, रक्षक भी, वो पुलिस वाले भी अंदर आ गए। कन्हैयालाल दत्त के हाथ में रिवॉल्वर था, उसको पकड़ लिया गया जकड़ के, जकड़ से जकड़ कर पकड़ लिया और सत्येंद्र बसु को भी पकड़ लिया। अब ये धक्का मुक्की होने लगी, संघर्ष होने लगा। कन्हैयालाल दत्त को लगा कि हमारा उद्देश्य तो पूरा हुआ ही नहीं। फिर जब वो मिस्टर हिंगिन्स ने उसको जो जितनी ज़ोर से पकड़ा हुआ था, उसको बड़ी बुरी तरह से उसके पेट में कोनी मार के उसको छुड़ा करके एक गोली उसी के सिर पे मार दी। मिस्टर हिगनेस जो अंग्रेज़ ऑफिसर, ये सारे इस केस का इंचार्ज था, देख रहा था।
वो वहाँ पर वहीं ढेर हो गया मिस्टर हिग्नेस। और उसके बाद ये भाग रहा था, सीढ़ियों के अंदर था नीचे जाने के लिए, क्योंकि ये ऊपर कमरे में बैठे थे। वहीं से उसने अब की बार निशाना ठीक लगा, नरेंद्र गोस्वामी के सिर में गोली आर से पार हो गई, वो भी वहीं ढेर हो गया। इनका भागने का कोई उद्देश्य नहीं था, इनको कहीं भागना नहीं था, इनको तो उस मुखबिर को, देशद्रोही को दंड देना था। वापिस इनको जेल में डाल दिया गया। केस चलना था, केस चला, रिजल्ट भी पता था कि इसका क्या निर्णय सुनाया जाएगा, और उसको वकील करने के लिए कहा गया तो उसने कहा नहीं, मुझे कोई वकील नहीं चाहिए भाई, मुझे तो जो काम करना था मैंने कर लिया, अब मुझे कोई वकील नहीं चाहिए, मैं बचने के लिए वकील करूँगा नहीं, मुझे जो मैसेज देना था अपने भारतीय नौजवानों को और उस दुष्ट को जो दंड देना था मैंने दे लिया, आप सुनाओ जो निर्णय सुनाना है आपने। मृत्यु दंड सुना दिया गया। और कमाल देखिए, मृत्यु दंड की घोषणा हो चुकी है, उसी समय बीया की बीए की परीक्षा दी हुई थी और उस परीक्षा में प्रथम स्थान पर उत्तीर्ण होने वाला ये नौजवान बाकी साथियों को बोल रहा था, अरे यार, उसने कहा तुम खुश नहीं हो रहे, इतना बड़ा अच्छा रिजल्ट आया तुम्हारा। कहते असली रिजल्ट तो मेरा आ गया है, जो मेरा जीवन का जो असली रिजल्ट आना था वो आ गया है, मैं उसमें खुश हूं, मेरे लिए ये रिजल्ट कोई विशेष स्थान नहीं रखता, मैं वो प्रसन्न हूं कि मैं अपने कार्य को पूरा किया और उसमें मैं फर्स्ट आ गया और उसमें मैं सफल हो गया। और मृत्यु दंड से पहले फांसी का जो दिन आ गया, फांसी से पहले ये नौजवान मृत्यु दंड की सजा सुनने के बाद और फांसी लगने से पहले बीच में इसका सोलह, सिक्सटीन पाउंड, सोलह पाउंड वजन बढ़ गया। गदगद था अपने कर्म से, अपने कार्य से, अपनी उपलब्धि से, प्रसन्न था। अब भूख भी डबल लग रही थी, पहले नहीं खा रहा था चूंकि अपने लक्ष्य की पूर्ति के लिए उस समय वो आवश्यकता थी, और अब खूब मस्त था। और उसी मस्ती में, उसी मस्ती में 10 नवंबर 1908 को फांसी के तख्ते को चूमता हुआ, उसके ऊपर हमेशा की नींद सोता हुआ, अंतिम समय तक गदगद होकर प्रसन्नचित्त होता हुआ ये नौजवान हमारे बीच में से चला गया।
उधर उधर सत्येंद्र बसु को न्यायालय ने कहा कि भाई उसके हाथ में ना रिवॉल्वर था, ना ही उसने फायर किया था। उस न्यायालय ने कहा कि उच्च न्यायालय को हम इसको, केस को सौंप रहे हैं, इसका मृत्यु दंड नहीं बनता। चलिए, उच्च न्यायालय ने देख लिया केस। उच्च न्यायालय ने सत्येंद्र बसु को भी मृत्यु दंड दे दिया, फांसी की सजा सुना दी गई। 10 नवंबर 1908 को कन्हैयालाल दत्त की फांसी के बाद जब संस्कार के लिए वो पेरेंट्स को सौंपा गया, बहुत बड़ी भीड़ कैलकटा में, उससे पहले उतनी भीड़ किसी ने देखी नहीं थी। हर घर से महिला, पुरुष, बच्चा, बूढ़ा, अंतिम संस्कार किसका है? कन्हैयालाल दत्त का है, क्रांतिकारी का है, देशभक्त का है, सब चले हुए हैं उस ओर। अंतिम संस्कार आरंभ हो चुका है, लेकिन पूरा अंतिम संस्कार होने के बाद और राख ठंडी होने तक हर व्यक्ति वहाँ खड़ा है। राख थोड़ी सी ठंडी हो जाए, राख थोड़ी सी ठंडी होते ही वो राख माथे को लगाई गई और कुछ लोग वो राख अपने लिफाफे में, पेपर में, डिब्बी में घर ले आए, पूजा स्थल पर रख दी गई। कन्हैयालाल दत्त के अंतिम संस्कार में उमड़ी भीड़ को देखते हुए 10 नवंबर 1908 की फांसी के बाद और संस्कार का वो दृश्य देखते हुए अंग्रेज कांप गए थे कि वो भीड़ कुछ भी कर सकती थी, थाने पुलिस स्टेशन जला सकती थी, अंग्रेजों को पकड़ पकड़ के मार सकती थी। भीड़ को संभालना बहुत मुश्किल होता है। तो अब 21 नवंबर 1908 को सत्येंद्र बसु को जब मृत्यु दंड दिया गया तो इसकी इसकी बॉडी पेरेंट्स को नहीं सौंपी गई, जेल के अंदर ही इसका संस्कार कर दिया गया। डर था कि अब की बार वैसी ही भीड़ उमड़ेगी और अब की बार कहीं आक्रोश में, गुस्से में, क्रोध में कहीं वो उनका निशाना हम न बन जाए। इस प्रकार से इन दोनों का बलिदान, कुर्बानी और नरेंद्र गोस्वामी मुखबिर का, देशद्रोही का अंत क्या काम कर गया? एक तो अरविंदु घोष को बचा गया फांसी के लिए। अंग्रेज सरकार और ब्रिटिशर्स का नरेंद्र गोस्वामी और ये दो लोग और मिल गए हैं, तो अब तो हम उसको मृत्युदंड दे ही सकेंगे अरविंदु घोष को।
लेकिन वो दो तो थे नहीं, ये जो था भी इसको भी मार दिया गया। हाँ, एक बीच में घटना और हुई थी, जब ये मिस्टर हिगनिस इसको सत्येंद्र बसु को न्यायालय में पेश करने के लिए जाते थे तो कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले भीड़ में से एक व्यक्ति निकला और सत्येंद्र बसु की पीछे से जोर से टांग मार के भाग गया, पकड़ा नहीं गया। अंग्रेज सरकार जानती थी कि भाई इस मुखबिर को बचाना बहुत जरूरी है, उसको भी नहीं बचा सके। एक तो अरविंदु घोष को जो फांसी हो सकती थी, अंग्रेज सरकार नरेंद्र गोस्वामी को सामने रख करके फांसी दे सकते थे, वो बच गई। और दूसरी तरफ इन नौजवानों का जैसे अलीपुर बम कांड की गूंज हिंदुस्तान के कोने कोने में दसों दिशाओं में गई थी, और उसके बाद सबसे छोटी आयु का खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद्र चाकी की फांसी देश विदेश में बैठे हुए भारतीयों के कान तक एक बहुत बड़ी आवाज बना रही थी, उनको ललकार रही थी, झिझोड़ रही थी। और अब अनुशीलन समिति के दूसरे दो क्रांतिकारी अरविंदु घोष के नेतृत्व में अनुशीलन समिति के ये सदस्य, ये भी भारत माँ को भेंट हो गए, भारत माँ की स्वतंत्रता के काम आ गए और ये सिलसिला चलता रहा। उसी सिलसिले को चलाने के लिए मैं आपके सामने समय समय पर आता हूँ। आज मैंने सोचा था कि ये दिल्ली में जो आ, किसान आंदोलन चल रहा है इसके संबंध में मैं आपसे बात करूं, परंतु मुझे लगा कि मेरा असली उद्देश्य उन क्रांतिकारियों को, अज्ञात लोगों को, उन सब लोगों को, उन तपस्वियों को, मौन तपस्वियों को, नीम के पत्थरों को, जो भारत माँ की स्वतंत्रता के लिए आखिरी श्वास तक लड़ते हुए, जूझते हुए, संघर्ष करते हुए काम आ गए, लेकिन उनको इतिहास में कहीं कोई स्थान नहीं, कोई नहीं जानता। उन सबको स्मरण करने के लिए, उनको पुष्पांजलि, श्रद्धांजलि देने के लिए और आने वाली जनरेशन को और इस जनरेशन को ये बताने के लिए कि ये आज़ादी दो लोगों ने नहीं, जिनके नाम लिए जाते हैं, और वो दो लोग जिनने जिन्होंने अंग्रेज की एक लाठी तक नहीं खाई और जिनकी जेलें भी वीआईपीज थीं, जेल में सारी सुविधाएं थीं, और जो लोग वास्तव में सुभाष चंद्र बोस, वीर सावरकर, काले पानी की सजा वाला वीर सावरकर, कितने ऐसे, कितने क्रांतिकारी, कितने देशभक्त मार दिए गए, क्रांतिकारी फांसी के तख्ते पे झूल गए, कितने ही निर्दोष लोगों को मार दिया गया, खत्म कर दिया गया, अत्याचार किए गए। ये सारी प्रक्रिया जो चल रही थी, आजादी तो उन्होंने दी। आजादी सुभाष चंद्र बोस का जो अंतिम प्रयास था, जिसमें नेवी का रिवोल्ट हो चुका था, एयरफोर्स का रिवोल्ट होने जा रहा था, और अंग्रेज़ अंदर से काँप गए थे कि अब सुभाष के इस आखिरी वार के बाद, यद्यपि सुभाष के साथ जो हुआ, जो किया, वो मैंने पाँच एपिसोड के साथ के साथ आपके सामने रखा है। आगे और उसके एपिसोड बनेंगे। वीर सावरकर के पंद्रह एपिसोड लेके आऊँगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पंद्रह एपिसोड लेके आऊँगा। ऐसे सब क्रांतिकारियों को आपके सम्मुख रखने का प्रयास करूँगा। मेरा ये प्रयास अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। धन्यवाद। जय भारत।